नमस्कार, मैं निशा भाटिया और इस वक्त आप देख रहे हैं News World India. आज हम मौजूद हैं उत्तराखंड की राजधानी में, जहां लगातार विधानसभा चुनाव को लेकर माहौल गरमाया हुआ है। बेशक धरातल पर सर्दी जरूर है, लेकिन सियासी में गरमाई हुई है। इसी के साथ हम आज यहां पर मौजूद है लोगों से बातचीत करने, क्योंकि कहीं ना कहीं त्रिवेंद्र सिंह रावत जो मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं, पर कहीं ना कहीं वो जो डोईवाला विधानसभा से चुनाव लगातार लड़ते हैं, उन्होंने कहीं ना कहीं बैक स्टेप करने का एक बहुत बड़ा निर्णय लिया है। उन्होंने जेपी नड्डा को एक पत्र लिखा है कि वो डोईवाला से इस बार चुनाव नहीं लड़ेंगे, जो कि 2022 विधानसभा चुनाव में एक और बहुत ही बड़ा भूचाल लाया है। तो इसी को मद्देनजर हम जनता से उनकी प्रतिक्रिया जानेंगे। क्या आपको क्या लगता है, त्रिवेंद्र सिंह रावत ने डोईवाला विधानसभा से चुनाव क्यों नहीं लड़ना चाहा?
कोई काम ही नहीं किया है उन्होंने, तो किस बेस पे लड़ेंगे, किस बेस पे दिखा जाएंगे लोगों के पास, क्या मांग के लाएंगे, क्या उनके पास वो है, क्या किस चीज़ के लिए वो मांग सकते हैं कि हमने ये काम किया और हमें वोट दीजिए। तो इसलिए उन्होंने कहा कि हारने से अच्छा है बैकआउट ही कर लो।
तो आपको क्या लगता है कि उन, उन वो अब कौन सी सीट से चुनाव लड़ने के लिए अब अपने हाईकमान को बोलेंगे?
मेरे ख्याल से तो उन्हें, उन्होंने मना कर दिया कि मैं इलेक्शन नहीं लड़ूंगा। मैं अखबार में पढ़ रहा था सुबह, तो वो उन्होंने, उन्हें लग रहा है कि सिचुएशन ख़राब है, तो इसलिए उन्होंने कहा कि अपनी बेइज्जती क्यों कराई जाए। एक रेपुटेशन में जीते हुए वो हैं मुख्यमंत्री जी हैं वो, उसके बाद वो हारेंगे तो कितनी बेइज्जती हो जाएगी। अभी तो उनके साथ लग गया है ना पूर्व मुख्यमंत्री जी। आपको याद होगा कि यही वाली गलती एक बार नित्यानंद स्वामी जी ने की थी, जो पहली बार बने थे मुख्यमंत्री जी, वो अच्छे खासे मुख्यमंत्री जी थे, अगर वो रिटायर भी होते तो मुख्यमंत्री होते। उन्होंने उसके बाद इलेक्शन हार गए, वो क्या हुआ उनको बताओ, फिर तो हारे हुए हो गए ना, फिर कौन पूछता है उनको। ये सिचुएशन है ना। और सिचुएशन क्या है कि कोई मुद्दा है नहीं कि इस बात पे लड़ेंगे, कोई ऐसे वो तो है नहीं कि पहले तो आ गए कि राम जन्मभूमि के इसमें बहुत सारी चीज़ों में आ गए, अब उनके पास कोई ऐसी चीज़ ही नहीं है। तो उन्होंने कहा बैकआउट होने से अच्छा है ना कि कम से कम एक इज्जत तो बनी रहेगी ना, लोग याद रखेंगे कि पूर्व मुख्यमंत्री थे, अगर वो हार गए तो कितनी बेइज्जती की बात है। अब ये देखिए ना,
तो कहीं ना कहीं जो उनके बैक स्टेप होने का ये एक बहुत बड़ा कारण कुछ और भी हो सकता है, पर आपके हिसाब से क्या है इस वक्त ऐसा मुद्दा, क्यों एकदम चुनाव आते ही उन्होंने इतनी बड़ी बात कही?
क्योंकि उन्हें पता है कि पहली बात तो ये लोग पूछेंगे कि लोगों ने तीन तीन मुख्यमंत्री क्यों बदले, तीन आप जब किसी को जॉब नहीं दे पाए, यहाँ बैठे थे दो दो तीन तीन महीने तक लोग, बुजुर्ग औरतें बैठी थी, आपने उनके लिए कुछ नहीं किया और आपने तीन मुख्यमंत्री बदल दिए। तीन मुख्यमंत्री बदलने क्या का मतलब है कि आपने तीन लोगों की पेंशन बांध दी ना, उनको तो पेंशन मिल रही है, उन्हें सारी फैसिलिटीज मिल रही है। क्या तरीका है कि पाँच साल में आप तीन मुख्यमंत्री बदल रहे हैं, यानी कि आपको मुख्यमंत्रियों पर विश्वास नहीं है, इसीलिए तो आपने बदले। और उसके बाद जब लोग बैठे थे जो पढ़े लिखे लोग हैं जिन्हें नौकरी नहीं मिल रही, उनको छोड़ने के बाद अब मुख्यमंत्री बदल रहे, उनकी पेंशन बांध रहे, कोई लॉजिक नहीं बनता ना। और लोग सम बेवकूफ़ थोड़ी हैं, समझदार हैं लोग, सबको पता है, सब में दिमाग है, रोटी खाते हैं सब लोग, सबको में दिमाग का यूज़ करते हैं, उन्हें पता है ना कि क्या नहीं किया, किस लिए मेरे घर पे आएंगे, क्या बोलेंगे बताओ मुझे। आप मेरे कोई घर में आता है बीजेपी का नेता तो मेरे से क्या बोलेगा, हमने कौन सा काम किया, आप बताइए।
सत्यानाश करके रख दिया देहरादून का। देहरादून वालों को तो अपने यहाँ जगह रहने मिली, तुम बाहर वालों को बसा रहे, क्या लॉजिक बनता है बताइए? यहाँ पे गढ़वाली लोगों को रहने के लिए जगह नहीं है, आप वहाँ से ला रहे तिब्बती लोग, वो ऐश कर रहे हैं और तुम लोग अपने लिए एक साठ गज का प्लॉट के लिए मर रहे हैं। खरीद सकते हैं क्या? ज़मीन इतनी महंगी हो गई है देहरादून में, बताइए। आप बाहर के लोगों को क्यों बसा रहे? आपके घर में अपने घर वालों के लिए तो खाना है नहीं, आप बाहर वालों को बुला के क्या लॉजिक बनता है मुझे बताइए? कोई लॉजिक ही नहीं है इसलिए।
तो आपको क्या लगता है डोईवाला से इस बार कौन चुनाव जीतेगा?
पता नहीं मैम, अब सिचुएशन बहुत क्रिटिकल है। अब वन साइडेड तो है नहीं कि एक जना कोई खड़ा होगा और कहेगा कि मैं जीत गया। इस बार सिचुएशन इतनी वो क्रिटिकल है कि ये दोनों तो छोड़ दीजिए बीजेपी, इसका फ़ायदा आम आदमी पार्टी को बहुत होगा और बहुत अच्छी सीटें निकालेंगे उनकी। एक नॉर्मल तरीके से बोल रहा हूँ मैं, किसी पार्टी के वर्कर नहीं हूँ ना मैं किसी को सपोर्ट करता हूँ, मैं एक नॉर्मल बता रहा हूँ जो सिचुएशन ये है कि बीजेपी कांग्रेस वालों को देख लिया, अब आम आदमी पार्टी को उसका फ़ायदा मिलेगा ही मिलेगा।
तो आपको क्या लगता है कि ये सब मुद्दे जो तमाम उत्तराखंड में भी लगातार बने हुए हैं, धरना प्रदर्शन हुए हैं और बीजेपी अपने कार्यकाल में किस तरीके से काम किया है, तो इस पर आप क्या राय रखेंगे अपनी कि इस बार कौन सी सरकार सबसे पहले आएगी?
देखिए, अब टक्कर तो बीजेपी कांग्रेस में ही है, पर आपकी सरकार भी वो देगी, इसमें टक्कर देगी। मतलब ऐसा नहीं होगा कि वो जीरो पे रहेंगे कि अब लोग बहुत परेशान हो गए एक चीज़ से, इन्होंने कोई काम नहीं किया है, हकीकत बता रहा हूँ, मतलब उसमें कोई काम नहीं किया है। आप देख लीजिए कि शहर का इन्होंने एक वो खोद दिया जो मेन था। आप गांधी पार्क की हालत देख लीजिए, देख लीजिए नीचे, या घास तक तो लगा नहीं सके उतने सालों में, जो एक मेन पार्क है पूरे देहरादून का, आप उसे क्या उम्मीद कर रहे हैं बताइए? आप कौन सी आपकी सिचुएशन है? अब मैं दिल्ली गाजियाबाद में रहता हूँ, ऐसे पार्क चमकते हैं कि आत्मा तृप्त हो जाए देख के। यहाँ पे आप हाल देख लीजिए क्या है। आप एक सबसे देहरादून का ये एक फेमस पार्क है, आपको पता ही है, जो पूरे शहर का आदमी आता है, बता दिए, देख लीजिए, आप खुद देख लीजिए। और आप आए होंगे तो हालत देख लीजिए, बनी हुई चीज़ों को तोड़ रहे हैं, उसके बाद किस लिए तोड़ रहे हैं भाई? बनी हुई चीज़ है, आप क्या तो लॉजिक है कि आपने तोड़ दिया, इसका मतलब क्या है?
तो ये कब से काम चल रहा है यहाँ पर? अभी मैंने देखा खुदाई,
आज ही तो टूटा, अभी आज ही तो तोड़ा ही है।
तो इससे पहले क्या स्थिति थी? साफ था यहाँ पर?
नहीं, साफ तो कभी भी नहीं था, मतलब पार्क के नाम पे पार्क तो कह ही नहीं सकते, क्योंकि आपने एक बहुत अच्छी चीज़ देख ली, उसके बाद आप देखोगे तो आपको लगेगा ना कि क्या है यहाँ पे पार्क, घास तक नहीं है। आप देख लीजिए नीचे कैमरा करके, कहाँ लग रहा है आपको कोई बैठने के लिए कोई फैसिलिटी नजर आ रही है? कुछ भी नहीं है। एक पार्क में आपको पानी तक नहीं मिलेगा, जो बेसिक चीज़ है, क्या पियेंगे आप बताइए?
तो अब हम जैसा कि इन्होंने बताया कि कहीं ना कहीं त्रिवेंद्र सिंह रावत ने बैक स्टेप इसलिए करा कि कहीं ना कहीं उनकी बेइज्जती ना हो जाए आगे 2022 विधानसभा चुनाव में, क्योंकि कहीं ना कहीं एक साल के अंतर्गत जो तीन मुख्यमंत्री बदले उसके बाद स्थिति कुछ इस प्रकार की होगी कि लोग बीजेपी पर भरोसा करने से पहले दस बार सोच रहे हैं। अब और लोगों से जानते हैं कि त्रिवेंद्र सिंह रावत के इतने बड़े फैसले पर, डोईवाला विधानसभा चुनाव ना लड़ने पर अभी जनता किस मूड में है और क्या इस बार 2022 विधानसभा चुनाव में फिर से स्थिति बदल जाएगी? आ, आप बताइए कि 2022 विधानसभा चुनाव में अब जो डोईवाला से चुनाव लड़ते हैं त्रिवेंद्र सिंह रावत, वो अब नहीं लड़ रहे हैं, उन्होंने जेपी नड्डा को पत्र लिखा, इस पर आप क्या प्रतिक्रिया रखेंगे?
इसमें हम क्या बता सकते हैं?
आपको क्या लगता है कि क्यों उन्होंने डोईवाला विधानसभा से चुनाव ना लड़ने का फैसला लिया?
बोलो बोलो कुछ भी।
कुछ कुछ तो बात होंगे तभी तो नहीं लड़ रहे हैं। कुछ प्रभाव पड़ा होगा, कुछ कमी है तभी नहीं लड़ रहे हैं।
तो आप, आप, आप कहाँ से हैं?
हम तो बिहार से हैं।
अच्छा, तो अब हम और लोगों से जानते हैं क्योंकि अब यहाँ के नहीं हैं, तो लगातार स्थिति जो है गरमाई हुई है, माहौल ठंडा ज़रूर है राजधानी का, लेकिन जो स्थिति है वो गरमाई हुई है। और लोगों से बातचीत करते हैं कि क्या है इस वक्त माहौल बना हुआ। अ, मैं आपसे जानना चाहूँगी कि 2022 विधानसभा चुनाव से पहले त्रिवेंद्र सिंह रावत ने डोईवाला विधानसभा चुनाव लड़ने के लिए अब जो है राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा को एक पत्र लिख दिया है कि मैं वहां से नहीं लड़ूंगा चुनाव।
जी जी।
तो इस पर आप क्या सोच रखते हैं कि क्या वजह रही होगी आप के हिसाब से?
हमारे हिसाब से उनको कुछ कमियां लगी होंगी सरकार की, या उनकी नीतियों की कुछ कमी रही होगी। बाकी टिकट मिलना चाहिए अगर उन्होंने काम किया है तो। बाकी हम यहाँ के बारे में ज़्यादा बता नहीं सकते क्योंकि हम यूपी के से बिलोंग करते हैं।
तो आप यूपी से आए हैं, तो उत्तराखंड में आते ही आपको ये पता चला होगा कि यहाँ पर बीजेपी की सरकार है, पुष्कर सिंह धामी यहाँ के मुख्यमंत्री हैं।
हाँ। जी।
तो आपके हिसाब से क्या लगता है कि आपको किन पांच विकास कार्य मुद्दे अधूरे लगे?
ये विकास कार्य तो अभी यहाँ सरकार जो भी काम किया है, बीजेपी की सरकार रही है और अच्छा काम किया उन्होंने। और हम यही चाहेंगे कि लोग सब लोग मिलकर मोदी जी के साथ नाम पे वोट दे और यहाँ का विकास हो। बस इतना।
जी, तो जैसा कि इन्होंने बताया कि किसी की भी सरकार है और ये यूपी से आए थे, तो इन्होंने भी यहाँ पर देखा कि काफ़ी विकास कार्य हुआ है, पर लेकिन कहीं ना कहीं कहीं कमी पेशी हो जाती है। तो और लोगों से जानते हैं कि असल में वजह क्या है। तो आपको क्या लगता है कि त्रिवेंद्र सिंह रावत का इतना बड़ा बैक स्टेप चुनाव से पहले, क्या लगता है आपको इसके पीछे की वजह?
देखिए, दो चीज़ें हो सकती हैं। एक तो यह है कि एसेंशियली वो अपने आप को बिट्रेड फील कर रहा है कि मुझको at the zenith of my career betray कर दिया गया, और या फिर यह है कि he is been offered some role in the centre, जिसकी वजह से वो इसमें नहीं आना चाहते, पचड़े में नहीं पड़ना चाहते, और उसके बाद में he have greener pastures to face. Yes, तो लाइकलीहुड उसमें यही है कि he is looking in for some role at the centre.
तो तो आपको क्या लगता है कि इस बार डोईवाला से शायद कौन आगे आ सकता है?
उसका मैं नहीं कह सकूंगा, क्योंकि पहले तो ये था कि Harak Singh Rawat probably had a chance to reach there, और अब जैसे हीरा सिंह बिष्ट लड़ते हैं डोईवाला से, तो एक फॉर्मेडेबल कैंडिडेट चाहिए होगा, वो मुझे मालूम नहीं है कौन आएगा यहाँ पर।
हम्म। आपके हिसाब से क्या लगता है आपको, एक साल के अंतर्गत तीन मुख्यमंत्री बदले, त्रिवेंद्र सिंह रावत, तीरथ सिंह रावत और पुष्कर सिंह धामी पद ग्रहण कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं आपको क्या लगता है कि त्रिवेंद्र सिंह रावत का ये निर्णय और ऊपर से अब डोईवाला से चुनाव ना लड़ने का निर्णय कहीं सियासी माहौल गरमा सकता है?
सियासी माहौल तो हमेशा ही गरमाया हुआ रहता है यहाँ पर, और उसके साथ साथ में ये कोई ख़ास बड़ी खबर नहीं है या कोई ख़ास ज़्यादा ध्यान देने वाली बात इसलिए नहीं है क्योंकि Trivendra Singh Rawat now is a spent horse. अब उसके ऊपर दोबारा से तो कोई आ, पैसा फेंकेगा नहीं, तो ऑब्वियसली वो धामी जो है वो अपने आप को ज़्यादा कंसोलिडेट करने के लिए कुछ ना कुछ आ, पत्ते खेल रहा होगा।
तो आपको क्या लगता है इस बार 2022 विधानसभा चुनाव में किसकी सरकार बनेगी?
सरकार तो बीजेपी की ही बनेगी, बिकॉज कॉमन मैन चाहे जितना भी त्रस्त हो लेकिन स्टेबिलिटी चाहता है वो, और उसके साथ साथ में ये भी चाहता है कि ये देश हित में काम हो। पिछली सरकारों में जो भी देखा वो स्कैम स्कैम स्कैम्स ही नज़र आए हैं। चाहे इन्होंने बहुत कुछ डिलीवर नहीं किया है लेकिन कम से कम स्कैम्स तो नहीं हुए हैं, और जो प्रॉमिस किया है उसकी तरफ कोशिश भी कर रहे हैं कि वो अचीव कर पाएँ, हालांकि उनकी बहुत पीछे खींचा भी जा रहा है। तो बीजेपी उस अकाउंट पर तो लगता है कि वही आएगी।
तो जैसा कि इन्होंने बताया कि बीजेपी की सरकार कहीं ना कहीं काम कर रही है और त्रिवेंद्र सिंह रावत के पीछे की असल वजह शायद कहीं ना कहीं उनका बैकस्टेप करना जनता को अच्छा लगता था, इसलिए डोईवाला की जनता का भी कहीं ना कहीं यही मानना था कि शायद उनके विकास कार्यों में कहीं ना कहीं अधूरी नजर आई और कहीं ना कहीं उनके जो पिछले साल एक साल के अंतर्गत जो तीन मुख्यमंत्री बदले, कहीं ना कहीं उसका असर भी जनता पर बना हुआ था। तो फिलहाल इस रिपोर्ट में बस इतना ही। बने रहिए News World India के साथ। नमस्कार।